Assam में भारी बारिश के बाद आए सैलाब में अब तक 27 लोगों की मौत हो चुकी है। बाढ़ की चपेट में आने से तीन मौतें मंगलवार को हुईं। इनमें दो लोग बरपेटा में डूब गए, जबकि एक शख्स डिब्रूगढ़ में सैलाब में बह गया। पिछले एक महीने में बाढ़ और लैंडस्लाइड की चपेट में आने से राज्य में 50 लोगों की मौत हो चुकी है। Assam के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के मुताबिक राज्य में बाढ़ से जूझ रहे लोगों की तादाद 15 लाख के करीब पहुँच चुकी है। फिलहाल राहत शिविरों की संख्या बढ़ाकर दो सौ पैंसठ कर दी गई है, जहाँ पच्चीस हजार से ज्यादा लोगों को शिफ्ट किया गया है। Assam में बारिश और बाढ़ का कहर मई के आखिरी हफ्ते से जारी है। राज्य के निचले हिस्से में कई मौतें 22 मई के बाद दर्ज हुईं। इसी दौरान 2 जून में बाराक वैली में भारी बारिश के बाद लैंडस्लाइड में 23 लोग मारे गए। राज्य सरकार के आंकड़ों के मुताबिक बाढ़ और लैंडस्लाइड की चपेट में आने से अब तक 50 लोग मारे जा चुके हैं। सबसे ज्यादा तबाही बरपेटा, साउथ सलमारा, नलबाड़ी, मोरीगांव और ग्वालपाड़ा में दर्ज की गई है। इस आपदा ने Assam में कृषि से जुड़े लोगों की कमर तोड़ दी है। तकरीबन 20 लाख पशुधन बाढ़ से प्रभावित हुए हैं, जबकि पचहत्तर हजार हेक्टेयर से ज्यादा खेती की जमीन पानी में डूबी है। राज्य में ब्रह्मपुत्र समेत सभी बड़ी नदियाँ खतरे के निशान के ऊपर बह रही हैं, जिसकी वजह से सड़कों और पुलों को भी काफी नुकसान हुआ है। बाढ़ के चलते Kaziranga national park, Manas national park और पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में भी हालात तेजी से बिगड़ रहे हैं। राज्य सरकार के मुताबिक अब तक 70 जानवर बाढ़ में डूब चुके हैं। इनमें एक गेंडे के अलावा बड़ी तादाद में हिरन शामिल हैं। वाइल्ड लाइफ को हुए नुकसान का जायजा लेने के लिए राज्य के पर्यावरण एवं वन मंत्री परिमल शुक्ला वैद्य इन पार्कों के दौरे पर निकल गए हैं। Bureau report, Go News.